देश के 75 वर्षों के ब्रहष्टाचार में वुपेश बगेल जी का एक ऐसा उधारन आया है कि जिसने एक नहीं अनेक ब्रहष्टाचार किये हैं उनकी सरकार में गोठान घोटाला कोईला घोटाला शराब घोटाला पेपर लीग घोटाला और अब महादेव एप घोटाला घोटाले पे घोटाला और 36 गड में कहते हैं घोटाला करो ब्रश्टाचार करो और भूपे करो बुपेश बगेल को पेमिंट करो तो शरीमान बुपेश बगेल जी ने 508 कुरूर पे महादे वैप वाले से लिया ताकि उनके पुलिस वाले उनको थोड़ा थोड़ा तंग करते रहें उनको टाइट करते रहें और भुपेश बगेल जी की जेब भरते रहें और भुपेश बगेल जी उस पैसे से कॉंग्रेस हाइकमान की जेब भरते रहें अब ये सवाल खड़ा होता है जो गंभीर आरूप है बगेल जी ने क्यों इसको बंद नहीं कराया क्या क्या इनके पुलिस वाले यह नहीं कर सकते थे क्या इन्होंने एक बार भी प्रेस वारता करके कहा कि इस आप को बंद करना चाहिए क्या एक बार भी पिछले चार सालों में बुपेश बगेल जी ने एक पत्र भी लिखा इसको बंद करने के लिए ये साफ दिखाता था पूरे के पूरी तरह से ये एप को चलाने वालों के साथ सटे से पैसा कमा रहे थे और सटे का पैसा सत्ता में आने के लिए उप्योग करने में लगे थे अब जब पोल खुल गई है तो पसीना आता है बगेल जी को टाइम देखते हैं सवालों का जवाब नहीं देते हैं मीडिया को कहते हैं अरे कितना सवाल पूछोगे कितना भागोगे बगेल जी सवालों से अब 36 गाता है भाग भुपेश भाग भाग भुपेश भाग जतना भी भागोगे जनता भगाएगी फिर जांच जन्सियां भगाएगी लेकिन भ्रष्टा चारकिया पकड़ के लाएंगी और जहां मनीज से सोधिया संजे सिंग सतेंदर जैन है जहां केजरी वाल दी जाने व मेरा बढ़ा इस सवाल उनसे क्या वुके बोपेश भगैल जी के वित्मंत्रा ले डरह मंत्रा ले ने राज्ये की सरकार ने कोई कर वाई की क्यों सरक्शन दिया था क्यों उन्होंने शुभम सोनी को विदेश जाने के लिए कियो असीम Meista के माध्यमस से जो कहा गया पैसे कै से करवाने क्यों इनके पुलिस के अधिकारी पैसा ही कठा करा के बुपेश भगेल जी को पेमेंट करते थे क्या ये पैसा किवल बुपेश भगेल तक आया कि कॉंग्रेस हाई कमान के किस किस व्यक्ति को गया इस बात का जवाब देश चाहता है चतिस गड़ को लूट कर खोखला करने वाले एक नहीं अगनेक स्कैम करने वाले बुपेश भगेल से जनता पूछती है कितना खाया है कितना और खाने की इच्छा रखते हो अब जबाब दो भागो मत पहले कहते हैं भूपे करो अब कहते हैं भाग भूपे भाग मैं यह कहूंगा जैराम जी पुड़ी चंता कर अपनी पार्टी की महराष्ट में भी चुनाब हार गई और अब छत्तिस गड़ राज्यस्तार मध्य प्रदेश में भी आप लोग हारने वाले अब अब अख्लेश यादव जी ने कभी ममता जी ने कॉंग्रेस को धोके बाज कहा ही और यह इनका इतिहास बदाता है कॉंग्रेस ने सबका उप्योग किया अपने लिए कभी इनके नाम पे सरकार बनाई फिर लुड़का दी फिर दूसरे की मिनाई फिर लुड़का दी फिर खुद सत्ता में आगे तो कॉंग्रेस का तो पुराना खेल है कभी जाती धरम संपरदाई के नाम पर वोट मांगते हैं तुष्टी करन करते हैं कभी चोटे दलों का अप्योग करके अपनी पार्टी सत्ता में लाते हैं और फिर उनको का है कॉंग्रेस पार्टी से और कॉंग्रेस के भष्टाचार राज्यसान और चत्तिसगड़ को देखकर अब इनको लगता है कॉंग्रेस तो आने वाली नहीं इनसे दूर हट लिया जाए देखिए मध्यबरदेश की जनता ने देखा है कि कॉंग्रेस के राज में बिमारू राज्य था और दिखविये सिंग जब 10 साल मुख्य मंतरी थे तो तुष्टी करन की राजनीती करते थे बोपाल गैस ट्रेजडी में भी बोपाल गैस से प्रभावित लोगों को हग तो यहां के इवाओं को रोजगार लेने के लिए बाहर जाना पड़ता था इलाज कराने के लिए प्रदेश से बाहर जाना पड़ता था पिछले कुछ वर्षों में जब से भारतियंता पाटी की सरकार है 47 लाख हेक्टेयर जमीन संचाई हो गया हुई सबसे बड़ा गेहुत लऄना पाटक बना करिशी की दर सबसे जादा देशमें मध्याप्रदेश की है आईटी से लेके टैक्स्टाइल तक हर तरह की इंडəस्ट्री मध्याप्रदेश में आ हरी है मध्याप्रदेश और अपड़ों से लेकर आज हवाई अडों का निर्माण हो रहा है कई वंदेouse ट्रेन यहां के लिए चला कर दी कई मध्यप प्रदेश नहीं कभी बिमारु था Omega के राज मे आजह अग्रनी राज्यों में आ कर खड़ा हुआ है वाहु पाँकर गृट न मूंगरी abrupt के सपने मध्य मद्य परदेश की जनता यही कहती है कि मद्य परदेश के मन में मोधी और इस बार मोधी मोधी ही होने वाला है